तो अगर आपको यह रेसिपी देखनी है तो मेरी वीडियो को लास तक जरूर देखें मेरी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं है तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिल्कुल शोट रेसिपी है आपको बहुत मज़ा आएगा इसे देखने में जटप आप चाहे तो इसे घर में भी बना सकते हैं और चाहे तो इसको मार्केट से भी मगवा सकते हैं तो यहां पर मैंने पापड़ी लीए अब इसके उपर में सबसे पहले लगाूँगी इमली की चटनी जब तक पापड़ी चाठ या दही बल्ला में इमली की चटनी ना हो तो मज़ा नहीं आता है आपको पता है तो सबसे पहले हम लगाएंगे यहां इमली की चटनी और साथ ही अब मैं इसमें एड़ करूँगी यहां आप देख रहे हैं कि बिल्कुल भी हमें बिना गैंस जलाई यह बनानी है चाठ सिर्फ दस मिनट में रैडी हो जाएगी और यहां पर मैं थोड़े से कटे हुए प्याज लगा रही हूं इसके उपर विदाउट फायर रेडी हो जाएगी यह बहुत जल्दी आप देखें अब मैं इस पर लगाऊंगी थोड़े से कटे हुए टामाटर साथ ही अब इसमें मैं लगाऊंगी तो यहां पर अब मैं सब पापड़ी के उपर कटे हुए खीरा लगा दूँगे छहाए तो सूओन भी इसमें एड़ कर सकते हैं वॉयल पोटैटो मिसमें आड़ कर सकते हैं जो आपकी ऊचायो इसमें एड़ कर सकते हाँ आप तो यह सारी पी मैं अपर हैं तो अब इसमें और अधर करेंगे दही दही को मैंने यहां पर फेंट कर रखा हुआ था उसमें मैंने पाउडर शुगर भी आइट करी थी उसे टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है तो यह थोड़ी थोड़ी दही मैंने सारी पापड़ी के उपर डाल दिया अब मैं इस पर दुबारा आइट करूँगी इमली की चटनी और उपर से मैं दही फिर से आइट कर रही हूँ अगर आपके पास ग्रीन चटनी हो तो आप इसमें ग्रीन चटनी भी आइट कर सकते हैं इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है आप सिंपल धनी और पुदिने की चटनी बनाकर इसमें यूज़ कर सकते हैं इसके उपर मैं डाल रही हूँ पुदिने वाली बूंदी नमकीन बूंदी जिसका हम राइता डालते हैं वो मैं इसपे आइड कर रही हूँ इसका टेस्ट बहुत बड़ी आता है पापड़ी चाट में और इसके उपर मैं डाल लूँगी हमारे मसाले नमक, मीर्च और चाट मसाला पाउडर तो यह बिल्कुल रेड़ी है हमारे पापड़ी चाट तो अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगे तो आप अपने घर पे जिरूर बनाएं क्योंकि बिना फायर के ही ओन के ही बन जाती है तो मिलते हैं अगली रेसिपी में थैंक यू सौ मच